पूरी तरह बर्बाद हो चुका है गाजा, रहने लायक नहीं बचा। इजराइल हमास जंग के बीच यूएन का बयान। सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर उखड़कर नीचे गिरी अलास्का एयरलाइंस की बोइंग सात सौ सैंतीस विमान की खिड़की, मची अफरा तफरी। सिंघम थ्री में दीपिका पादुकोण के साथ धमाका करती नजर आएंगी श्वेता तिवारी। रोहित शेट्टी की फिल्म में बनी खुफिया एजेंट। करियर के आखिरी टेस्ट में वार्नर ने किया करिश्मा, तोड़ा लक्ष्मण और डिविलियर्स का रिकॉर्ड। महेंद्र सिंह धोनी के साथ हुई करोड़ों की धोखाधड़ी, रांची में दर्ज हुआ केस। बता दें, Arka sports and management limited नामक कंपनी ने करोड़ों की धोखाधड़ी की है। इस मामले में धोनी ने झारखंड के रांची सिविल कोर्ट में मामला दर्ज कराया है। श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के मुख्य पुजारी ने दिया जेडीयू सांसद के विवादित बयान पर जवाब, कहा मूर्ख हमेशा मूर्ख की तरह ही बोलेंगे। सुर्खियों में आया अनामिका अंबर का नया गाना, पीएम मोदी ने ट्वीट कर लिखा, स्वाति जी का ये गाना एक बार सुन ले तो लंबे समय तक कानों में गूंजता रहता है। नोएडा में इनकम टैक्स की रेड रियल स्टेट कारोबारियों पर तीसरे दिन भी जारी। ग्रुप 108 बिल्डर और दो ब्रोकर कंपनियों पर पड़ा छापा। लोकसभा चुनाव के लिए bjp का रोड मैप तैयार, किसानों को जोड़ने के लिए करेगी चौपाल। माघ मेले में श्रद्धालुओं के लिए चलाई जाएगी 250 रोडवेज बसें, यात्रियों के लिए दवाएं, रैन बसेरे और भोजन की भी व्यवस्था की जाएगी। भगवान राम के ससुराल नेपाल के जनकपुर से लोग उपहार लेकर अयोध्या पहुंचे। मिठाइयां, आभूषण, वस्त्र के साथ साथ फल और पूजा के सामान है। मथुरा में पुलिस का ऑपरेशन लंगड़ा जारी, मुठभेड़ में दो बदमाशों के पैर में लगी गोली, बदमाशों से कैश और तमंचा बरामद। राज्यसभा सांसद अनिल बलूनी के घर पहुंचे बाबा बागेश्वर, ट्वीट पर बताया कि बागेश्वर सरकार का अपने आवास पर सानिध्य मिला। देहरादून में राज्य स्तरीय युवा महोत्सव का सीएम धामी ने किया शुभारंभ। युवा कल्याण मंत्री रेखा आर्य और विधायक खजान दास भी मौजूद थे। दिल्ली एनसीआर में शीतलहर का कहर, लुढ़का पारा। मौसम विभाग के मुताबिक अभी ऐसे ही मौसम बने रहने के आसार। इस बुलेटिन में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहें Youth News Online के साथ।